बिहारी राजनेता जो बना देश का उप प्रधानमंत्री, जिसे स्कूल से लेकर मंत्री बनने के बाद भी सामाजिक भेदभाव का होना पड़ा शिकार, जिसने आपातकाल के बाद इंदिरा को चुनाव में हरवा दिया। बेटे की एक तस्वीर ने राजनीतिक कैरियर को कर दिया समाप्त। बिहारी बेजोड़ के आज के सेगमेंट में बात एक ऐसे बिहारी की जिसने अपनी पढ़ाई के दिनों में ही सामाजिक बहिष्कार को झेलना पड़ा। जब वह बचपन में स्कूल जाता था तो दूसरे मटके से पानी पीना पड़ता था। उसके विरोध में उसने मटका ही फोड़ दिया। इतना ही नहीं, जब वह कॉलेज पहुंचा तो नाई ने बाल काटने से मना कर दिया था। तब उन्होंने भेदभाव के खिलाफ एक मुहिम ही चला दी। यह नौजवान जब और जवान हुआ तो पी एम जवाहरलाल नेहरू की पहली कैबिनेट का मंत्री बना। जब वह रक्षा मंत्री बना तो उन्होंने पाकिस्तानियों को छठी का दूध याद दिला दिया। जब वह कृषि मंत्री बने तो उन्होंने आज़ाद भारत की पहली हरित क्रांति को सफल बनाया। आप भी समझ ही गए होंगे, हम बात कर रहे हैं babu jagjivan ram के बारे में। babu jagjivan ram का जन्म उन्नीस सौ छह में बिहार के आरा जिले में हुआ था। उन्हें बचपन में ही छुआछूत जैसी कुरीतियों का शिकार होना पड़ा। वे जिस स्कूल में पढ़ते थे वहां पानी पीने के लिए दो अलग अलग मटके थे। उन्होंने इसका विरोध किया था। उन्होंने मटका फोड़ दिया। स्कूल से निकलने के बाद जब वे कॉलेज की पढ़ाई करने के लिए बनारस हिंदू विश्वविद्यालय पहुंचे तो वहां भी उन्हें कुरीतियों का सामना करना पड़ा। यहां पर नाई ने उनका बाल काटने से मना कर दिया। यहां भी उन्होंने मुखर होकर अपनी बात उठाई और आखिर में बी एच यू छोड़कर वे कलकत्ता विश्वविद्यालय चले गए। यहाँ उनकी मुलाकात सुभाष चंद्र बोस से हुई। यहीं पर पढ़ाई के दौरान उनका मुलाकात महात्मा गांधी से भी हुआ और उन्नीस सौ इकतीस में वे कांग्रेस के साथ हो लिए और वे कांग्रेस के विचारों को आगे बढ़ाने लगे। देश की आज़ादी मिलने से पहले साल यानी कि उन्नीस सौ छियालीस में अंतरिम सरकार बनी, जिसमें सबसे कम उम्र के उन्हें मंत्री बनाया गया। फिर आज़ाद भारत में जब पहली बार साल उन्नीस सौ बावन में आम चुनाव हुआ तो babu jagjivan ram सासाराम से चुनाव लड़े और जीते। इसके बाद साल उन्नीस सौ छियासी तक वे लगातार चुनाव जीतते रहे और वे तीस साल तक केंद्र में कैबिनेट भी रहे। देश की राजनीति में जब इंदिरा गांधी का जिक्र होगा तो आपातकाल का जिक्र होगा ही। ऐसे में साल उन्नीस सौ पचहत्तर में इलाहाबाद का की एक बेंच ने इंदिरा गांधी के निर्वाचन को अयोग्य घोषित कर दिया था। कहा जाता है कि इंदिरा के छह साल चुनाव लड़ने पर रोक लग सकता था। ऐसे में jagjivan ram को यह लग रहा था कि उन्हें कांग्रेस की चाबी मिल सकती है। इंदिरा गांधी ने उन्हें पहला राष्ट्रीय अध्यक्ष भी बनाया था, जिससे दलितों को एक संदेश दिया जा सके कि इंदिरा दलितों की हिमायती है। लेकिन ऐसा हुआ नहीं और देश में आपातकाल की घोषणा कर दी गई। लेकिन वे कैबिनेट में अभी भी मंत्री रहे। हालांकि इमरजेंसी खत्म होने के बाद एक बार फिर से चुनाव हुआ। इस चुनाव से पहले फरवरी उन्नीस सौ सत्तर में jagjivan ram ने अचानक से कांग्रेस छोड़ने का फैसला कर दिया और अपनी पार्टी कांग्रेस फॉर डेमोक्रेटिव नाम दिया। हालांकि बाद में उन्होंने जनता पार्टी से चुनाव लड़ने का फैसला किया। इसके बाद इंदिरा के विरोधियों में एक खुशी की लहर दौड़ गई। पूरे चुनाव के दौरान स्थिति यह थी कि जगजीवन राम की लहर चल रही थी। कहा जा रहा था कि इंदिरा की कुर्सी चली जाएगी, लेकिन चुनाव के बाद जो नतीजे सामने आए वह भी इसी तरह के थे और कहा जाने लगा कि अब जगजीवन राम देश के प्रधानमंत्री बन सकते हैं, बिहार का बेटा प्रधानमंत्री बन सकता है। लेकिन मोरारजी देसाई की चाल के आगे इनकी एक न चल सकी। जनता पार्टी में प्रधानमंत्री की रेस में मोरारजी देसाई, जगजीवन राम और चौधरी चरण सिंह का नाम चल रहा था। हालांकि इन सब के बीच में जयप्रकाश नारायण आए और उन्होंने मोरारजी देसाई का नाम आगे कर दिया। जे पी के इस फैसले से जगजीवन राम बहुत नाराज हो गए और देसाई की कैबिनेट से शामिल होने से उन्होंने साफ मना कर दिया। इतना ही नहीं, शपथ ग्रहण समारोह में भी शामिल होने से उन्होंने अपने आप को अलग किया। लेकिन जे पी का एक बार फिर से हस्तक्षेप हुआ। जे पी ने जगजीवन राम के सामने एक भावुक अपील की। ऐसा लग रहा था जैसे जे पी अब हाथ जोड़कर उनसे कह लेंगे कि आप जो है पार्टी में एक बार फिर से शामिल हो जाइए। लेकिन उससे पहले ही जगजीवन का दिल पसीज गया और वे कैबिनेट में शामिल हो गए। उस कैबिनेट में उन्हें रक्षा मंत्री दिया गया और चौधरी चरण सिंह के साथ उप प्रधानमंत्री का पद भी दिया गया। जगजीवन राम भले ही कांग्रेस से बाहर हो गए, लेकिन इंदिरा के लिए वे कभी भी करीबी नहीं हो पाए और इंदिरा की बहू ने तो वो कर दिया जिसके चलते उनका राजनीतिक जीवन ही समाप्त हो गया। यह घटना साल उन्नीस सौ सतहत्तर का है, जब रामलीला मैदान में इंदिरा गांधी के विपक्षी एक सभा का आयोजन कर रहे थे। इस जनसभा में अटल बिहारी वाजपेयी के भाषण को याद किया जाता है। कहते हैं कि उनका भाषण इतना रुक रुक कर देते थे कि वे लोग उठकर जाने को तैयार हो जाते थे। खैर, रामलीला मैदान में जो भीड़ पहुंची थी वह जगजीवन बाबू के कारण पहुंची थी, लेकिन इस भीड़ को रोकने के लिए कांग्रेस ने भी पूरे हथकंडे आजमाए थे। राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे, उनके करीबी विद्याचरण शुक्ल उनके करीबी थे और सूचना प्रसारण मंत्री भी थे। उन्होंने फैसला किया कि रैली वाले दिन शाम को दूरदर्शन पर बॉबी फिल्म दिखाई जाएगी, जिसमें यह कहा गया कि लोग फिल्म देखेंगे, रामलीला मैदान में कोई नहीं जाएगा। लेकिन मैदान में खचाखच भीड़ थी। स्थिति यह थी कि बारिश होने लगी थी और लोगों ने छाता लगाकर पूरा भाषण सुना। अगले दिन अखबार की हेडिंग थी, बाबू बीट्स बॉबी। babujagjivanram के राजनीतिक सफर के पतन का कारण बने उनके बेटे और इंदिरा गांधी की बहू मेनका गांधी। बता दें कि मेनका गांधी सूर्या नाम की एक मैगजीन के संपादक थी। सूर्या मैगजीन में उनके बेटे की एक लड़की के साथ आपत्तिजनक तस्वीर छाप दी। बता दें कि यह तस्वीर कंसल्टिंग एडिटर खुशवंत सिंह के पास आई थी। खुशवंत ने अपनी ऑटोबायोग्राफी में बताया है कि यह तस्वीर पूरी तरह से पोर्न था, लेकिन इसे छापा गया। उसके बाद पूरे देश में जैसे हंगामा मच गया और उस समय के उप प्रधानमंत्री babu jagjivan ram पर इसका असर देखने को मिला और यहीं से उनके राजनीतिक पतन का भी कारण बना। कहा जाता है कि इस पूरे मामले में डी यू के छात्र नेता रहे के सी त्यागी का नाम अभी भी लिया जाता है। हालांकि बाद में जगजीवन राम के बेटे सुरेश ने उस लड़की यानी कि सुषमा के साथ शादी कर ली, लेकिन इसका कोई राजनीतिक फायदा न मिला। दबी जबान से राजनेता आज भी यह कहते हैं कि जगजीवन राम के राजनीतिक करियर को खत्म करने के लिए यह फोटो का इस्तेमाल किया गया था। babu jagjivan ram यह भी बताते हैं कि उनके मंत्री रहने के बाद भी जगन्नाथ मंदिर में अपने परिवार के लोगों को अंदर जाने नहीं दिया गया था। हालांकि बाद में उन्होंने भी उस मंदिर में अंदर जाने से मना कर दिया। साल उन्नीस सौ अठहत्तर में जब वे रक्षा मंत्री थे तो वाराणसी में संपूर्णानंद की मूर्ति का अनावरण करना था।
जब वे वहां से चले गए तो वहां पर कुछ ब्राह्मणों ने यह कहकर उस मूर्ति को धो दिया कि उसे एक दलित ने छुआ है। उसके बाद जगजीवन राम का बयान आया, उन्होंने कहा कि जो व्यक्ति यह समझता है कि किसी को छू देने से पत्थर की मूर्ति अपवित्र हो जाएगी, उसका दिमाग पत्थर जैसा है। कांग्रेस जब दोबारा सत्ता में आई तो जगजीवन राम फिर से कांग्रेस में आना चाहते थे, लेकिन ऐसा ना हो सका। लेकिन उनकी बेटी मीरा कुमार लोकसभा की अध्यक्ष बनी, वो भी संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यानी कि यू पी ए की बनी, जिसमें उनका दावेदारी जो था वो कांग्रेस की तरफ से था। तो ऐसे थे बाबू जगजीवन राम। और चलते चलते आपसे एक सवाल कि बाबू जगजीवन राम को लेकर आपके मन में क्या विचार है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वह कैसे राजनेता थे, आप हमें जरूर बताएं।